नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार यूं तो लॉ एंड ऑर्डर को लेकर खूब वाहवाही लूटते हैं, सुशासन बाबू के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन उन्हीं के गृह जिले Nalanda में उन्हीं के पार्टी के नेता की हत्या हो जाती है। दरअसल आपको बता दें कि बड़ी खबर बीती रात Nalanda जिले से सामने आ रही है, जहां JDU के एक बड़े नेता की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। दरअसल Bihar के Nalanda में गुरुवार यानी कि 14 नवंबर की शाम बदमाशों ने JDU neta की गोली मारकर हत्या कर दी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले Nalanda में हुई इस घटना के बाद हड़कंप मच गया है। मृतक की पहचान बेन प्रखंड की आठ पंचायत के वर्तमान मुखिया कानू ताती के रूप में की गई है। फिलहाल घटना का कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है। बेन इलाके से ही JDU कोटे के मंत्री श्रवण कुमार आते हैं और चर्चा है कि मुखिया को घर से बुलाकर गोली मारी गई है। कानू ताती दूसरी बार मुखिया बने थे। वहीं JDU के जिला प्रवक्ता धनंजय देव ने बताया कि कानू ताती JDU से जुड़े थे। वो प्रखंड स्तर पर JDU के महासचिव थे। गांव के अरविंद पटेल ने बताया कि एक किशोर कानू ताती को घर से बुलाकर ले गया था, फिर गोली मारी गई थी। आगे उन्होंने कहा कि उनका किसी से विवाद नहीं था। मृतक मुखिया कारू ताती के बेटे धर्मेंद्र कुमार ने बताया कि वो घर पर नहीं थे। घटना के बाद घर से सूचना मिली कि उनके पिता को गोली मार दी गई है। कहा कि जानकारी ये भी मिली है कि तीन लोग एक मोटरसाइकिल पर सवार होकर आए थे, घर से बुलाकर गोली मारी गई है। वहीं उनके बेटे का कहना है कि पापा दूसरी बार मुखिया बने थे। बता दें कि इस घटना के बाद से ही स्थानीय लोग पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठा रहे हैं। जिस इलाके में घटना हुई है वहां से करीब पांच किलोमीटर की दूरी पर ही अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेल हो रहा है। इसको लेकर थाना प्रभारी यहां ड्यूटी पर मौजूद थे। इस मामले में थाना प्रभारी राजीव रंजन कुमार ने बताया कि मृतक कारू ताती के परिवार वालों की ओर से सूचना मिली थी कि वो आठ पंचायत के वर्तमान मुखिया थे। घटना का कारण अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। पुलिस सभी बिंदु पर जांच कर रही है। जल्दी मामले का खुलासा हो जाएगा। तो देखिए, मृतक की पहचान बेन प्रखंड की आठ पंचायत के वर्तमान मुखिया कारू ताती के रूप में की गई है। वो दूसरी बार मुखिया बने थे और पुलिस ने फिलहाल जांच शुरू कर दी है। तो देखिए, बड़ी खबर बीती रात Bihar के Nalanda जिले से सामने आ रही है, जहां पर एक मुखिया और JDU के बड़े नेता की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है और इसी के साथ ही सुशासन बाबू के प्रशासन पर कई सवाल खड़े किए जा रहे हैं। जिस नीतीश कुमार को सुशासन बाबू के नाम से जाना जाता है, जिनके नाम से जाना जाता है कि जब वो सरकार में आए तो लॉ एंड ऑर्डर दुरुस्त हुआ, अब लॉ एंड ऑर्डर को क्या हो गया है कि उनके ही गृह जिले में इस तरह की घटना घट रही है और कोई आम व्यक्ति नहीं बल्कि उन्हीं के पार्टी के नेता और मुखिया की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.